अब हम पढ़ेंगे हिंदी, दिखे हिंदी के अंदर कल मैंने आपको विलोम सब्द के बारे में सब्दाया था, उसमें मैंने आपको विलोम सब्द की परिपाशा और उसके कुछ उदानों को किया था, तो आज हम अन्य विलोम सब्दों के बारे में पढ़ते हैं, तो सबसे पेले विलोम सब्द हम जो लिखते हैं, पेले सब्द है चतुर, क्या है चतुर, अब चतुर का वीप्री तर्थ क्या होता है, चतुर तो होता है हुंसियार, हुंसियार वक्ति को चतुर बोलते हैं, तो इसका विपरी तर्थ, यानि विलोम सब्ध होता है मूर्ग. क्या होता है? मूर्ग. आनि चत्तुर, इसका विलोम तब क्या हो जायगा? मूर्ग. दूसरा, फिर हम दूसरा लिखते हैं कपूत. और इसका हो जाएगा सपूत. सपूत अच्छा बेटा और कपूत हो गया गंदा लड़का फिर काला काला का विलोंग सम्ध हो गया गोरा काला का क्या हो गया गोरा इसी प्रकार से गुलाम गुलाम का विलोंग सम्ध हो आजाद क्या हो आजाद पहले लिखा चत्तुर उसका हो गया मुर्क कपूत का हो गया सपूत काला का गोरा गुलाम का आजाद सुक और सुक का विलोंग सम्ध होगा दुख, क्या होगा, दुख बड़ा, बड़ा का विलों सब छोटा क्या होगा, छोटा फिर है स्वर्क स्वर्क का क्या होजएगा, नर्क अधिक, और अधिक का विलों सब गम क्या होगा, कम चत्वर का विलों सब दुख कपूत का सपूत काला का गोरा गुलाम, अजात सुख का विलों सब्दुख बड़ा का छोटा स्वर का नर्ग और अधिक का कम फिस सुब सुब का असुब थोड़ा थोड़ा का क्या होगा ज्यादा पाप पुन्य पाप का पुन्य अगला है इमानदार और इमानदार का क्या होता है बहिमान क्या होगा बहिमान पुरुषकार किसी को इनाम मिलता है तो किसी को दंड तो इसका विलोम पुरुषकार का विलोम सब्द हो जाएगा दंड क्या हो जाएगा दंड सच सच का जूट क्या होगा सच का जूट सुबह का साथ और इसका सोला अंतिम नंबर है अंदर और बाहर अंदर बाहर तो कल हमने इसकी परिवासा पड़ी थी परिवासा को समझा था और उसके कुछ उदानों को किया था आज हमने सोला विलोम सब्द लिखे हैं इनको आप अपनी कोपी में लिखिए और इनको याद कीजिए